अस्सलाम वालेकुम students, hopefully you all are doing well. आज आपके साथ MGMT623 का जो है वो GDB share कर रही हूँ। तो सबसे पहले नंबर पे हमें जो है इस GDB में जो है वो इंस्ट्रक्टर ने क्या किया है, एक स्नैरियो दिया है, केस स्नैरियो। जैसे लास्ट टाइम हमारी एक Assignment थी और उसके अकॉर्डिंग जो है उसको रीड आउट करके उसकी रिक्वायरमेंट है इस स्नैरियो के अकॉर्डिंग कि ये आ, सारा केस पढ़ने के बाद हमारे पास कौन सा लीडरशिप स्टाइल जो है वो आता है और मिस समेरा जो है वो किस तरह से अपनी जो टीम है उसको मैनेज कर रही हैं, तो वो कौन सा स्टाइल कैरी कर रही हैं। और उसके अलावा जो है हमने सेकेंडली चार फैक्टर्स ऐसे बताने हैं कि ऊपर जो स्नैरियो दिया हुआ है उसमें टीम बिल्डिंग में कौन कौन से स्नैरियोज जो थे, कौन से फैक्टर्स थे जो मिस सुमेरा ने यूज़ किए हैं, उनको जस्ट आपने लिस्ट करना है, जस्ट नाम बताने हैं उनके। तो सबसे पहले नंबर पे हम इसका जो है वो केस देख लेते हैं, केस स्नैरियो में क्या दिया उन्होंने। आ, और एक मिनट, इसमें ना लर्निंग आउटकम बेसिकली क्या निकलनी है कि स्टूडेंट ने इसमें लीडरशिप स्टाइल कौन सा कैरी कर रही हैं अपनी टीम को मैनेज करने के लिए, और उस में जो है स्टूडेंट्स इस चीज़ से भी अवेयर होंगे कि किस तरह की एक्टिविटीज़ जो हैं वो टीम बिल्डिंग के लिए हम करेंगे या कौन से रेलिवेंट फैक्टर्स होंगे तो फिर हम एक अच्छी टीम बिल्ड कर सकते हैं। तो देखते हैं जी इसका केस सिनेरियो। सबसे पहले नंबर पे कहता है कि टीम लीड जो है मिस हुमैरा, ये एम्पावर कर रही हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन के इंडिविजुअल्स को, वो सपोर्ट करती हैं उनको, अपनी टीम को जो है वो आ, उनको आ, इस तरह से इनेबल करती हैं कि वो सोल एंड वर्क की मतलब इकट्ठी दिलो जान से काम करें, अपनी स्किल्स और एट्रीब्यूट्स के साथ जो है वो अपने लीडरशिप स्टाइल के साथ जो अपनी ऑर्गेनाइजेशन के विजन को हेल्प करती हैं, उसके टीममेट्स को हेल्प करती हैं, फिर एक स्ट्रैटेजिक अप्रोच अपनाती हैं और जो भी उसकी ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स होते हैं उसको एक विजन के साथ जो है वो फुलफ़िल कर रही हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं हमें। उसके बाद ना आपने इसको बेसिकली रीड आउट कर लेना है सबको। तो वो यहाँ पे ट्रेनिंग भी कर रही हैं, अपनी टीम की कोचिंग भी दे रही हैं, उनको मेंटोरिंग भी कर रही हैं। फिर यहाँ पे तो फिर ये सारा कुछ इनफॉर्मल नेटवर्क में भी और अपने लीडरशिप जो उनका स्टाइल है उसको वो चेंज भी करती जाती हैं ज़रूरत के साथ साथ, अपनी टीम को एनर्जी प्रोवाइड करती हैं, उनको जो है मेंटोरशिप भी देती हैं, इनफैक्ट उनको मोटिवेट भी करती रहती हैं साथ साथ। तो बेसिकली कि वो ये सारा कुछ कर रही हैं पीसफुली, और अगर यहाँ पे कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है, कोई कन्फ्लिक्ट हो जाता है तो उसको रिजॉल्व भी करती हैं पीसफुली, और मतलब हर लिहाज से अपनी टीम की टीम वर्क डिज़ाइन जो है उसको, उसकी कंपोजिशन प्रोसेस वगैरह जो है वो प्रॉपर तरीके से कर रही हैं। तो अब आप बताएं जी कि उसने कौन सा लीडरशिप स्टाइल जो है उसका सिग्नेचर स्टाइल कौन सा था जो उसने अप्रोच किया है या उसको बेसिकली उसने अपनाया हुआ है। तो ये था जी हमारा केस सिनेरियो।
अब उसकी रिक्वायरमेंट क्या है कि हमने बताना है कि वो कौन सा लीडरशिप स्टाइल कैरी कर रही हैं, उसके बाद कौन से चार फैक्टर्स हैं जो टीम बिल्डअप करने में उसकी हेल्प कर रहे हैं इसमें। तो इसमें जो है वन हंड्रेड से टू हंड्रेड के राउंड अबाउट आपने अपने इसको आंसर करना है। तो मैं अपना शेयर करती हूँ आपके साथ जो मैंने इसका पोस्ट किया है। तो here is my solution. अच्छा जी, कहता है कि इस अबव सिनेरियो के अकॉर्डिंग जो है मिस हुमैरा जो है ये ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप जो है वो कैरी कर रही हैं, ये उनका स्टाइल है क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप ऊपर जो सिनेरियो है वो सारा इसी के अकॉर्डिंग है कि वो इसी तरह से अपनी टीम को इतना मोटिवेट भी करती हैं, अपने स्टाइल को भी चेंज करती हैं और हर लिहाज से जो है वो परफेक्टली काम कर रही हैं। तो अब इसको जो है ना आर्गूमेंट के साथ यानी जस्टिफाई कर देना है। मिस हुमैरा जो हैं वो आ, आ, अब इसमें एम्पावरिंग कर रही हैं इंडिविजुअल्स की चार यहाँ पे फिर उन्होंने स्ट्रेटजिक अप्रोच अपनाई थी। आ, फिर मोटिवेशन और लर्निंग फैसिलिटेशन दे रही हैं और अडॉप्टेबिलिटी कर रही हैं कन्फ्लिक्ट रिजॉल्वेशन के लिए वो खुद। तो यहाँ पे मैंने ना इसको आ, इस तरह से लिखा है कि मिस हुमैरा फोकस करती हैं developing individual team by empowering them. उसके बाद वो सपोर्ट करती हैं अपने जो भी उनका वर्क था, उनकी स्किल्स थी टीम मेंबर्स की। तो इस तरह से कोर्स प्रिंसिपल जो है बेसिकली ये ट्रांसफॉर्मेशन लीडरशिप स्टाइल में होता है, तो इस तरह से वो फॉलो कर रही हैं। फिर उसी तरह से स्ट्रैटेजिक अप्रोच अपनाती हैं अपने विजन को फुलफिल करने के लिए परफॉर्मेंस जो थी, तो ये भी जो है ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप की ही एक करेक्टरिस्टिक है। फिर वो मोटिवेट करती हैं, लर्निंग फैसिलिटेशन देती हैं, तो फिर जो है वो फर्दर अपने तमाम जितने भी मेंबर्स थे उनकी ट्रेनिंग भी करती हैं, कोचिंग भी करती हैं, मेंटोरिंग भी करती हैं। तो ये भी ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर की ही एक क्वालिटी है। अडॉप्टेबिलिटी जो है कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने की भी, वो भी पीसफुली इसको भी रिजॉल्व करती हैं। फिर उनकी पर्सनालिटी में फ्लेक्सिबिलिटी भी है, वो चीज़ों को डिमॉन्स्ट्रेट भी कर लेती हैं। तो ये भी ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर की जो है ये एक एबिलिटी है कन्फ्लिक्ट रिसॉल्व करने की। तो ओवरऑल जो था उनका फोकस जो था, तो ये सारा अबव सिनेरियो जो है उसको चार पॉइंट्स में मैंने डिवाइड कर दिया। तो इसके लिहाज से ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप स्टाइल वो कैरी कर रही हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास इसके अफेक्टिंग जो सिनेरियो हैं टीम के फोर फैक्टर्स थे। टीम डिज़ाइन किस तरह से करनी है, टीम को कंपोजी टीम की कंपोजिशन और टीम का प्रोसेस और टीम का कॉन्टेक्स्ट। ये चार फैक्टर्स जो थे ये इसके इसमें जो है ना वो अबव सिनेरियो के अकॉर्डिंग बन रही हैं जो मैंने लिस्ट कर दी हैं। और अभी तक अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।